दोस्तों, आप देख रहे हैं आम के पेड़ का सबसे घातक कीट, जिसे अंग्रेजी में Mango Leaf Hopper एवं हिंदी में आम का फुदका कहा जाता है। यह कीट आम के पेड़ में वर्ष भर रहता है, परंतु आम के बौर आते ही सक्रिय हो जाता है एवं नुकसान पहुंचाना शुरू कर देता है। इस कीट के आक्रमण से 70 से 80 प्रतिशत तक नुकसान होता है। यहाँ तक कि इसका नियंत्रण नहीं करने पर या आम के फूल आने की अवस्था में बारिश नहीं होने पर पेड़ में एक भी आम नहीं फलता है।
देखिएगा पूरा पत्ती। देखिए इस तरह चमक रहा है उसमें पूरा रस।
यह वीडियो आम उत्पादन करने वाले कृषकों के साथ साथ उनके लिए भी महत्वपूर्ण है जो अपने घरों में, अपने बगान में एक दो आम का पेड़ लगाते हैं और उनके पेड़ में यह कीट नुकसान पहुंचा रहा है। इसलिए यह वीडियो शुरू से लेके अंत तक अवश्य देखिए, क्योंकि इसमें हम आपको बताएंगे इस कीट का पहचान एवं परिचय, कीट द्वारा नुकसान का लक्षण एवं अंत में बताएंगे इस कीट का प्रबंध कैसे करें एवं इसका रासायनिक नियंत्रण कैसे करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसमें हम पहले नंबर पे बात करेंगे कीट का पहचान एवं परिचय। अगर आप वीडियो को ध्यान से देख रहे हैं तो इस पर देखेंगे आप छोटे-छोटे कीट दिखाई दे रहे हैं। यह कीट आकार में चार से पाँच एम एम का होता है एवं जब यह छोटा होता है, शिशु अवस्था में होता है, तो यह हल्के पीले रंग का दिखाई देता है। इसी अवस्था में बहुत ही ज़्यादा फुर्तीला एवं सक्रिय होता है। इसे छूने पर यह उड़ने लगता है तथा छलांग मारने लगता है। यह कीट जब बड़ा होता है तो भूरे रंग का हो जाता है। इस कीट का वैज्ञानिक नाम इडियोस्कोपस क्लाइपियलिस है। दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे इस कीट द्वारा जो नुकसान पहुंचाया जाता है उसका क्या लक्षण है। यह कीट आम के पेड़ों में उसके तने में जो दरार होते हैं उसमें वर्ष भर छिपे रहता है और जैसे ही फरवरी मार्च माह में आम में बौर आना शुरू हो जाता है, यह कीट भी सक्रिय हो जाता है।
पत्तियों में इस तरह से चिपके रहता है।
यह कीट आम के फूल का रस चूसकर मधु जैसे तरल पदार्थ स्राव करता है और यह जो मधु जैसे तरल पदार्थ है यह पत्तियों में चिपके रहता है, जिस पर फंगस का अटैक शुरू हो जाता है। जहां एक ओर आम का फूल का रस चूसने से उसका फूल कमज़ोर होकर मुरझा जाता है, वहीं दूसरी ओर फंगस अटैक होने से भी नुकसान होता है। इस प्रकार इस कीट द्वारा लगभग 70 से 80 प्रतिशत तक नुकसान होता है। यदि सही समय पर इस पे नियंत्रण नहीं किया सके एवं फूल अवस्था में बारिश ना हो तो आम के पेड़ में एक भी फल नहीं दिखने को मिलेगा। बारिश होने का फायदा यह होता है कि जैसे ही यह कीट मधु जैसे तरल पदार्थ स्राव करता है तो बारिश होने से वह धुल जाता है, जिससे फंगस का अटैक नहीं होता है और पुष्प भी अच्छा रहता है, एक दो फल इसमें आ ही जाता है। परंतु यदि बारिश ना हो और सही समय पर नियंत्रण नहीं किया सके तो हंड्रेड परसेंट पूरा इस कीट से नुकसान होता है।
दोस्तों, अब हम आते हैं इस वीडियो का सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक, जिसमें हम आपको बताएंगे इस कीट का प्रबंध कैसे किया जा सकता है और इसको रासायनिक दवा से कैसे नियंत्रण कर सकते हैं। सबसे पहले तो हम बताएंगे कि इस कीट का प्रबंध आप कैसे करें। जैसे कि वीडियो में पहले बता चुका हूं कि यह कीट आम के पेड़ का जो तना होता है उसके छिलके में जो दरार होते हैं उसमें वर्ष भर छिपे रहता है। इसलिए जैसे ही फरवरी मार्च में आम में बौर आना शुरू हो जाए उस समय आप क्या कीजिए, एक बार इसमें जो तना तना है उसमें आप मिट्टी तेल का स्प्रे कर दीजिए। बाद एक तरीका और है कि इसमें आप जो मोटा हिस्सा है तना का उसको आप चूना से पुताई कर दीजिए, जिससे कि उसको छुपने का जगह नहीं मिलेगा और कीट उसमें आक्रमण नहीं करेगा। ये तो प्रबंध की बात हो गई थी। यदि आप प्रबंध समय पर नहीं कर पाए हैं और जो आम का पुष्प है उसमें यह कीट आक्रमण करना शुरू कर दिया, रस चूसना शुरू कर दिया है और आप देख पा रहे हैं कि नुकसान हो रहा है, इस अवस्था आपको क्या करना है, जो पंद्रह लीटर वाला टंकी है उसमें एक्ट्रा नाम का दवा मिल जाएगा आपको मार्केट में, सिंजेंटा कंपनी का पाँच ग्राम का पाउच होता है। एक्ट्रा में आपको थाइमेथोक्सेम पच्चीस प्रतिशत डब्ल्यू जी नामक केमिकल पाया जाता है। इसी केमिकल के यदि आपको दूसरे कंपनी का भी दवा मिलता है तो आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपको पंद्रह लीटर वाले टंकी में पाँच ग्राम दवा को घोलना है और स्प्रे करना है। स्प्रे करने के लिए आप फुट स्प्रे का इस्तेमाल कीजिए, जिससे कि आपको आसानी से ऊपर तक स्प्रे कर सकते हैं। यदि यह दवा नहीं मिलता है तो इसके जगह पे आप बहुत ही फेमस दवा है एडमायर, जिसमें कि इमिडाक्लोप्रिड सत्तर प्रतिशत डब्ल्यू जी केमिकल पाया जाता है। इसका दो ग्राम का पाउच को आपको पंद्रह लीटर वाले टंकी में पंद्रह लीटर पानी के साथ घोल तैयार कर स्प्रे करना है। इन दोनों दवाओं में से किसी एक का इस्तेमाल कीजिएगा, दोनों को एक साथ इस्तेमाल नहीं करना है। अगर ऐसा करते हैं आप तो आपका यहाँ कीट नियंत्रण हो जाएगा और आपका नुकसान होते होते आपका आम का फसल बच जाएगा। तो दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसे लगा है, वीडियो अगर पसंद आया है वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर कोई जानकारी है तो इसमें कमेंट भी कीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।